दोस्तों माली जी आपका एक बेटा है और वो किसी दुष्टात्मा या किसी बड़ी बीमारी से गर्सित है और आप उसका दवा कराते कराते ठग गए हैं दुष्टात्मा नाम का कोई चीज नहीं होता यह सब अंध विश्वास है नहीं दुष्टों इसके बारे में आपको बहुत सारी युटूब में मतलब बाइबील से जुड़े मिल जाएंगे सबूत आप वहां पर सर्च कर लिजिएगा कि दुष्टात्मा होती हैं यह अंध रसकार दिखाई दे रहा है कि मतलब मेरा बेटा कैसे ठीक होगा? आप हर जगां माथा ठीका करके ठक गये हैं, हर जगां से प्रसान होगे हैं ऐसे में कोई भाई आता है और कहता है कि, दोस्त, मैं आपको एक ऐसा जगह बताऊँगा एक ऐसे ब्यक्ति के बारे में आपके घर में फिर से वह ऐसी सांती बनी रहेगी जैसे पहले थी, तो आप क्या करेंगे? अब भाई ये भी बताता है कि मेरे उहां एक प्रात्ना सभा होता है, जहां पर बहुत से ऐसे लोग आते हैं, जो कि बाइबल अध्यान करते हैं, बाइबल का वचन सुनते हैं, और ब जीवन बदल जाता है, जो इनसान के अंदर सैकुड़ बुराईयां भरी होती है, वो इनसान जब वहां जाता है, और वहां का वचन उसके अंदर जाता है, और उस पर इनसान आटोमेटिकली चलने लगता है, और उसके जीवन में बदलाव नजा रहता है, उसके जीवन से द्रेद्रे बुराईयां कम होती ने जा रहती हैं. अगर ऐसा कोई भाई बताए और वो बीमारी आपके बेटे का जड़ से ठीक हो जाए, तो आप क्या करेंगे? महाँ पर आप धर्म देखेंगे, रिती रिवाज देखेंगे या फिर आप अपने बच्चे का प्यार देखेंगे. मुझे पूरा यकीन है कि आप नहीं किसी धर्म को मानेंगे, नहीं किसी रिती रिवाज को मानेंगे, आप केवल सच्चाई को मानेंगे. आप उसको मानेंग जिसको जहां से आपको सही रास्ता मिलता हो। हाँ ये तो ठीक है कि लोग इसु में जाते हैं, इसु का वचन सुनते हैं ठीक हो जाते हैं, लेकिन लोग अपना धर्म क्यों बदल लेते हैं। ऐसा आपके मन में ख्याल आता होगा। देखिए, परमिस्वर ने कहीं नहीं कहा है कि मैं धर्म बनाने आया हूं या किसी को इसाई बनाने आया हूं या तुम लोग मेरे धर्म में आ जाओ। परमिस्वर ने कहा है कि मेरे वचन को इस बाइबिल के वचन को अपने छट पर लेकर परचार करो। मेरी बातों को इनको उनको बताओ। उसमें एक परतिसत जूट नहीं होना चाहिए। ये धर्म रीति रिवाज ये तो सब लोगों ने बनाये हैं अपनी अपनी सुविदा के लिए लालच के लिए जैसे माली जीए हिंदू, मुस्लिम, सीख, इसाई ये तो सब लोग अपनी धन कमाने के लिए बनाये हैं। ये समझ लीजिए आप। अब आप ये कह सकते हैं कि अगर धर्म नहीं होता तो हमें अच्छाई और बुराई का ग्यान कैसे होता। कि परमेश्वर ने उसे मरे हुए में से जिलाया, तो तू निश्च उद्धार पाएगा। देखिए भाई साब, परमेश्वर ने पहले से ही जब बच्चा जन्म लेता है और धर धरे वो बड़ा होने लगता है तो उसके मन में ये आभास हो जाता है कि क्या अच्छा है क्या बुरा है। अगर हम उस बच्चे को किसी को मारना सिखाएंगे तो जयर सी बात है उसका मन कहेगा कि नहीं ये गलत है उसे मत मारो। अगर किसी का खून करना सिखाएंगे, तो जाहिर सी बात है, वो उसका मन कहेगा कि ये गलत है, ये मत करो, वैसे ही हम कोई अच्छा काम करना सिखाएंगे, जैसे बेटा पापा से जूट नहीं बोलना चाहिए, हमेशा सच बोलना चाहिए, कभी कोई गलत काम नहीं करना चाहि है कि ये गलत है और ये सही है तो बताए धर्म की क्या आवसकता है धर्म तो हमें आपस में लडाता है जैसे एक धर्म में बहुत सारे रिती रिवाज अगर धर्म इतना अच्छा होता तो धर्म के नाम पर एक दूसरे की जो है मतलब उच नीच भाहुना से नहीं देखा जाता आज हिंदु काष्ट में देख लीजिए लोग कोई उंच है, तो कोई नीच है, कोई ब्रामण है, तो कोई सुद्र है, तो कोई छत्री है, तो कोई क्या है, तो आखिर परमिस्वर ने सबको एक समान बनाया है, परमिस्वर ने ये थोगा कहा है, कि ये छोटा है, ये बड़ा है, परमिस्वर ने तो सबको एक जैसे देखता है तो आखिर लोगों को यह क्या जरूत है बनाने की कि यह भाई यह तुम्हारे बगल में वो वो गरीब है वो छोटी जातका है तो उसके उसको नीचे बैठाओ और यह बड़े आदमी है बड़े जातके हैं तो इनको कुर्सी पर बैठाओ यह क्या बात है तो यह सब धर्मो से ही तो बना है देखिए जो परमिस्वर किसी को छोटी निगाह से देखता है किसी को बड़ी निगाह से देखता है वो कभी सच्चा परमिस्वर हो यह नहीं सकता है वो पक्षपाती परमिस्वर हो गया ना परमिस्वर वो होना चाहिए जो सबकार मतलब बराबरी से निया किसी को यह न समझे कि तू छोटा है तू बड़ा है तो हमारे धर में यही तो सिखाते हैं कि भाई तू छोटा है तू बड़ा है उसके घर खाना मत खाना उसके घर पानी मत पीना देखिए बाइबल सिखाता है कि जब कोई ब्यक्ति अपने बुरे कामों से मन फिरा लेता है और ये सोच लेता है कि हे प्रभू आज तक मैंने जो भी अपने जीवन में बुरे काम किये हैं पाप किये हैं वो सबका मैं तुछ से छमा मांगता हूं तो मुझे माप कर दे परमिश्वर तो और वो ब्यक्ति जो है अपने आप को परमिश्वर को समरपड कर लेता है और बाइबल पर चलने को तयार हो जाता है तो उस ब्यक्ति का उद्धार हो जाता है अब कोई ब्यक्ति है माल लेजिए उसके जीवन में हजारो पाप है सैकडो पाप है वो रोज पाप में डूबा हुआ है और कपूर अगर बत्ती जला कर ये मन्नते मांग रहा है कि हे परमिश्वर हे खुदा तो मुझे मेरे जीवन में सब कुछ तु ये दे दे वो दे दे नहीं कर सकता है जब तक उसको उस पाप का जो है वो परमिश्वर से छमा नहीं मांगता है कि हे परमिश्वर मुझे छमा कर दे मैंने आज तक जो भी मतलब गलत काम किया है उस पाप का मैं तुससे छमा मांगता हूं और आज के बाद मैं कभी गलत काम नहीं करूंगा तो त अब उसे जो मांगेगा वो मन नते पूरी करेगा लेकिन फिर भी वो इनसान जो है मन तो बदल नहीं रहा अपना मन फिरावतों कर नहीं रहा है वो इनसान अपने उसके जीवन में पाप है बुरे काम कर रहा नहीं छोड़ रहा है लेकिन परमिश्वर से मन नते मांग रहा है कि मुझे यह दे दे और अब सारे धर्में ही सिखाते हैं कि परमिषवर को कपूर अगरबत्ती नारियल तेल से भी तो खुश किया सकता है और करते भी हैं लोग जो धार्मिक के लोग होते हैं जो मतलब धार्मिक नहीं कर सकते हैं उनको, जो धर्म से जुड़े हुए लोग होते हैं, वो लोग करते भी हैं, परमिस्वर को कपूर अगरबत्ती जलाते हैं, और पता नहीं क्या क्या चढ़ावा देते हैं, क्या ज़रुत है, सब कुछ उसी ने तो मनाया है, आप बुरे काम करना छोड़ेंगे नहीं, और परम स्वर है, तो वो सबसे पहले आपको बदलेगा, आपके अंदर से वो बुरी चीजे निकालेगा, जो आपके अंदर भरा हुआ है, तब आपका कहीं वो मन्नते पूरी कर सकता है, अब मैं अपनी कहानी बताता हूँ, मैं एक हिंदू फैमिली से हूँ, और मेरे पिता जी सार हिंदू रिती रिवाज को मानते थे, मेरे बड़े भाई के ऊपर एक दुस्टात्मार आता था, जो कि बहुत परेसान किया करता था, बहुत पैसा मेरे पिता जी उसके ऊपर खर्च कर चुके, तमाम सोखा ओजा, तांत्री को बुलवाए, एक बार तो मेरे गाउं के बगल कर दंडवत करवाता था, ऐसा जो है, ऐसे ऐसे हपते दिन तक चलता रहा, पूरी रात हम लोग जागते रह गए, और उसे कुछ हुआ भी नहीं, वो जो है, मतलब आप लोग देखते होंगे, कि जब कोई इंसान, जो इस उन में मतलब विश्वास नहीं करता है, मैं उसकी बात कर रहा हूं, वो तांतरिक और सोखा ओजा के पास तो जाते हैं, और वो लोग ठीक भी कर देते हैं, लेकिन हमेशा के लिए नहीं, कुछ पल के लिए, उनके जीवन में जो है, कुछ दिनों के लिए सांती बनी रहेगी, लेकिन उसके बाद जो है, फिर वो दुष्टा घर में चलता रहता है, तो कुछ दिनों के लिए तो मेरे घर में भी सांती बनी रहती थी, लेकिन कुछ दिनों के बाद फिर वही नोटंगी सूरुआ व जांख था, घूँझे पीर मतलब मार जगड़ा जंख क्या रहन हमारे रिष्ड़ आये थे हमारे घर इसू का पैगाम लेगे वर समझार लेका और तभी से तो हमारे जीवन में मातलव बदलाव सुरू हो गया हमारे जीवन में एक नया अनंद आ गया वो कहे कि आप हमारे वहां प्रार्थना सबा होता है चरजबैठता है आप वहाँ आईए और वहाँ के जो लोग हैं, उनकी बातों को सुनिए, वहाँ पर मैं गया, करीब मेरे वहाँ से 50 किलोमीटर दूर एक चर्च पड़ता है, मैं वहाँ गया और मैंने देखा कि वहाँ सब लोग, मतलब हर कास्ट के लोग थे, हर जाति के, मतलब हर कोई भेदभाव नहीं था, वहाँ सब लोग एक दूसरे से हाथ मिलाते थे, नमस्ते करते थे, एक साथ खाते थे, पीते थे, सब कुछ एक साथ, मतलब मैं ऐसा पहले कभी देखा यह नहीं था, मैंने सोच लिया था कि अब मेरा सपना यहीं पूरा होगा, और मैंने तभी से जान गया कि सच्चा परमिस्वर मुझे यहीं मिल गया है, क्योंकि यहां पर कोई बुराई नहीं है, तो इस तरीके से हमारे जीवन में सांती आया, तो आप क्या कहेंगे मेरे भाई साब, क्या अभी आपको लगता है कि येशु मसी धरम बदन ले आये थे, मुझे तो कहीं नहीं नजराता है कि येशु धरम बदलता है, येशु तो किवल मन को बदलता है, सब के आत्मा को बदलता है, आत्मा से उनके अंदर से बुराई को निकालता है, तो आप कोई इंसान कैसे कर सकता है कि ये इसाई बन गया, ये वो फला बन गया, ये सब भकवास की बाते हैं और दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट टाइम तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर देना चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना तब तक के लिए आप सबको गुडबाई